राजनन गाउं जिले में एक युवक द्वारा जिन्दा समाधी लेने के खबर से हड़कम मच गया जानकारी मिलते परशासन तुरंट अलर्ट मोट पर आ गया है लोगों ने से देवी डेवता से जोडते हुए समाधी इस्तल पर नारियर परसाद चड़ाना भी शुरू कर दिया दूसरी और जानकारी लगते ही शासन परशासन ने भी हरकम मच गया और अब मौके पर परशासन की तीम भी है मेरा लड़का नौ रात्री अभी नौ दिन तक है समाधी ले है विक्षिब है अंदर में उसका जास कर रहा है दूर्गा मा का मननक गांगरी से पूरा होगे देवी के मैं नौ तारिक से समाधी में गया हूँ और मैं खुद के स्वक्षा से ये कारे कर रहा हूँ अठारा तारिक तक के गुरु जी नहीं बुले हैं लेकिन गुरु जी है मननत है पूरी हो गई है इसलिए मैं बैठा हूँ अभी हमार गाम है हरिष्चंद बन जारे नौरात्री के मैं अपन घर में जोज जला है और समाधी ले है सर उपर है और धर्ड नीचे जमिन के अगर बता थे कि मोर मननत री से मननत पूरा हो गए एकर वज़े से मैं यह काम लग करा था हूँ इसलिए अब यह सब काम हमला न यहां बैठे रहन बहुत देखता है कुकर से बात्ची करें चर्चा करें फिर दूसरा दिल थाना में जाके सूचना दें कि इसे इसे हमर गाह में हैं ऐसे करके और जर्श्डियम सहाब के पास भी गे रहन साहब नहीं रही से वह कादयलम छोड़े नहीं जानकरी वहां दर्सक्मन की भीड़ तो बहुत जादा है आसपास के गाउं से भी आते दूर दरास से आते हैं मार गाउं में हम आये दर्सन करने गंसाम बंजारे का यह समाधी लिए हुए हैं नौरात्तिरी के पहले दिन से तीन बज़े से बैठे हैं जमीन के अंदर हैं और इंका 18 पुरा हो गई है उसके फ़ल सुरूपे बैठ करके अफनाए कर रहे हैं समाधी लगाए हुए हैं प्रसासन के दौरा जानकारी मिली कोटवार से की मतलब नायत तो सिंदार पटवारी आराई लोग आये थे उसके वास्वास्त बिभाग के लोगों का आना जाना है यहां पर प्रसासन के मतलब जानकारी में है कोटवार के माध्यम से पता चलो है आप देख रहे हैं डखल न्यूर